एक पार एक किसान और उसकी वाइफ एक गाउं में अपने चोटे से बेटे के साथ रहते थे वो अपने बेटे से बहुत प्यार करते थे एक दिन किसान अपनी वाइफ से कहता है कि हमारे पास एक पैट होना चाहिए क्योंकि जब हमारा बेटा बड़ा हो जाएगा तब उसे एक साथी की जरुवत होगी तो वही पैट हमारे बेटे का साथी बनेगा उसकी वाइफ को यह आइडिया बहुत अच्छा लगता है एक शाम फार्मर एक चोटा सा नेवला खरीद लाता है उसकी वाइफ कहती है कि अभी तो यह बहुत चोटा है पर यह जल्दी से बड़ा हो जाएगा तो हमारे बेटे का फ्रेंड बन जाएगा दोनों बेबी और नेवला बड़े हो जाते हैं कुछ पांच-छे महिनों में नेवला फुल साइसा ग्रो हो जाता है एक बहुत प्यारा जानवर जिसकी दो चमगीली आखें और एक पूछ है पर फार्मर का बेटा अभी भी चोटा ही है जो पल्ले में सोता है और रोता रहता है एक दिन फार्मर की वाइफ को मारकेट जाना था तो उसने बेबी को फीट कराकर पल्ले में सुला दिया तो सही कहूं तो मुझे बेबी को नेवले के साथ अकीला चोड़ना बिल्कुल पसंद नहीं फार्मर कहता है तुम्हें बिल्कुल भी टेंचन लेने की जरुवत नहीं है नेवला एक बहुत ही फ्रैंडली एनिमल है जो हमारे बच्चे की तरह है बहुत प्यारा सा और तुम जानती हो वो हमारे बेबी का बेस्ट फ्रेंड बन गया है उसके वाइफ मार्केट को चली जाती है और फार्मर के पास घर में ऐसा कोई काम नहीं होता है कि वो क्या करें तो वो सोचता है कि चलो बाहर चलती है और एक नजर जड़ा फील्ड पर डाल देता हूं घर से बहुत दूर तो है नहीं फील्ड तो एक नजर वहां देखाता हूं फार्मर को रास्ते में कुछ दोस्त मिल जाते हैं और जल्दी घर लोटा पाना बड़ा मश्किल सा हो जाता है फार्मर की वाइफ शॉपिंग पूरी करने के बाद घर आती है एक भारी सी समान से भरी बास्किट के सा और वो देखती है कि जो नेवला है वो बाहर बैठा हुआ उसका इंतजार कर रहा था तो जैसे ही नेवला उसको देखता है तो वो खुशी के मारे उसके पास चला आता है उसका स्वागत करने जो फार्मर की वाइफ होती है वो नेवले को देखती है और चिलाती है खून क्योंकि नेवले की फेस और हाथ पर खून था फार्मर की वाइफ कहती है दुष्ट जानवर तुमने मेरी बच्चे को मार डाला वो गसे में आके वो भारी बकेट उस नेवले पर पटक देती है नेवले को खून आने लग जाता है और उसके बाद वो अपने बच्चे को अंदर देखने जाती है वो देखती है कि उसका बच्चा तो सो रहा है और नीचे साप मरा पड़ा है तब उसको एहसास होता है कि कहानी तो कुछ और थी वो बाहर भागती हुई नेवले के पास जाती है और कहती है तुमने मेरे बच्चे को बचा लिया और साप को मार डाला इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बतो मैं तुम्हेसाद कितना बुरा वेवाद किया जब उस नेवले को चूती है तो उसे पता चलता है कि नेवला तो अब मर चुका है उसे इतना जादा ही दुख होता है यह चीज़ सोच के कि उसने बिना सोचे समझे जो वेवाद किया वो बिलकुल भी अच्छा नहीं था तो आपको कि लगता है कि आपको इस कहानी से क्या सीख मिली है और आप इस कहानी से जिंदगी में अपने चीज़ों को कैसे अच्छा कर सकते हैं कैसे इंप्रूफ कर सकते हैं हमें जरूर लिखेगा